Hello everyone, versatile nature channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम mini Chandni के बारे में बात करेंगे कि ये जो प्लांट है इसके केयर कैसे कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए सब्सक्राइब के करने के साथ साथ। और अगर पुराने फ्रेंड हैं तो मेरी वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और नए हैं तब भी पूरा वॉच करके ही सब्सक्राइब कीजिएगा और बने रहिएगा चैनल पर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो अब हम mini Chandni प्लांट के बारे में बात कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं अभी mini Chandni जो प्लांट है इसमें सफ़ेद कलर के, वाइट कलर के छोटे-छोटे फूल आ रहे हैं और ये जो फूल होते हैं बंच में एक साथ बहुत ज़्यादा आते हैं और ये जो प्लांट है बहुत ही बुशी सा लगता है, बहुत अच्छा सा घेरदार लगता है, जैसे अम्ब्रेला होती है उसी तरीके का ये जो शेप है आप इसमें डेवलप कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये फ्लावरिंग करता है, लेकिन इसके जो फ्लावर होते हैं वो थोड़े छोटे होते हैं, इसलिए इसे mini Chandni कहा जाता है। एक और जो चांदनी आती है इसी तरीके का प्लांट होता है, लेकिन उसकी पत्तियां भी बड़ी होती है, उसमें फ्लावरिंग भी थोड़ी बड़ी होती है। और इसमें एक और वैरायटी आती है जिसे डबल पेटल चांदनी कहते हैं। तो इस चांदनी के प्लांट में बहुत सारी वैरायटी आपको नर्सरीज़ पर मिल जाएगी। ये फिफ्टी रुपीज़ से लेकर हंड्रेड रुपीज़ तक में ये प्लांट आराम से आपको मिल जाता है। और ये एक परमानेंट प्लांट है, साल भर, सालों साल आपके गार्डन में रहेगा, हमेशा ही आपके गार्डन में रहेगा अगर आप एक बार इसे लगा देते हैं और थोड़ी सी इसकी जो है केयर है वो आप ध्यान रखते हैं प्लांट का, तो ये बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है। जब आप रीपॉटिंग करते हैं तो बस आपको सॉइल मिक्स जो है वो बहुत अच्छी बनानी है इसके लिए। एक परमानेंट प्लांट के लिए जो आप सॉइल मिक्स बनाते हैं वही सॉइल मिक्स इसके लिए भी बनाएंगे। एक पार्ट गार्डन सॉइल ले लेंगे और थोड़ी रिवर सैंड ले लेंगे एक पार्ट, और एक पार्ट रिवर सैंड और एक पार्ट आप इसमें कंपोस्ट डाल देंगे। और फिर इस तरीके से आप इसमें प्लांट में हर बीस पच्चीस दिन में जो भी फर्टिलाइज़र आप देना चाहें वो दे सकते हैं। ये मैं चावल का जो आ, पानी होता है वो इसमें प्लांट में डालती रहती हूँ, इसमें अच्छी फ्लावरिंग के लिए। और ये आप देख सकते हैं ये फर्टिलाइज़र मैं जो यूज़ कर रही हूँ, ये गोबर की जो लिक्विड खाद मैं बनाती हूँ पत्तियों और गोबर से, वो लिक्विड खाद है ये। और ये हर बीस पच्चीस दिन में इन्हें देनी चाहिए इसमें हैवी फ्लावरिंग के लिए। तो अभी ये इसका हैवी फ्लावरिंग का टाइम है, तो इसलिए मैं इसमें ये थोड़ा सा लिक्विड जो फर्टिलाइज़र है वो डाल रही हूँ साइड साइड में। गुड़ाई करने के बाद ये लिक्विड फर्टिलाइज़र डालना चाहिए। मैंने अभी जस्ट इसकी गुड़ाई भी की है और उसके बाद मैं इसमें ये फर्टिलाइज़र डाल रही हूँ। अभी गर्मियाँ हैं इसलिए हम लिक्विड फर्टिलाइज़र ही ज़्यादातर यूज़ करते हैं। बाकी आप नॉर्मल डेज़ में डीएपी के कुछ ग्रैनुअल्स भी डाल सकते हैं। अगर गर्मी के दिन नहीं हैं, जून जुलाई के बाद आप इसमें डीएपी भी दे सकते हैं। और जहाँ तक इसमें वाटरिंग की बात है तो आप इसे डेली वाटर करें। अभी गर्मियों में तो इसे डेली वाटरिंग की ज़रूरत होती है क्योंकि ये एक परमानेंट प्लांट है। ये कोई गलन इसमें पैदा नहीं होगी, तो आप इसे डेली वाटरिंग कर सकते हैं। और टॉप सॉइल देख लें, अगर दोनों टाइम वाटरिंग करने की ज़रूरत पड़े तो वो भी कर सकते हैं। तो वो देखना पड़ता है कि जो गमला है उसकी जो टॉप सॉइल है अगर सूख रही है, सुबह आपने पानी दिया है और शाम को सूख जाती है तो आप इसे वापस पानी दे सकते हैं। तभी ये प्लांट जो है हैवी फ्लावरिंग करेगा। कि जो भी प्लांट होते हैं हैवी फ्लावरिंग जो करते हैं उन प्लांट्स को एक्स्ट्रा न्यूट्रिशंस की ज़रूरत पड़ती है, तो इसलिए इसे पंद्रह बीस दिन में लिक्विड फर्टिलाइज़र भी देना पड़ता है और डेली वाटरिंग भी करनी पड़ती है। जहाँ तक धूप में रखने की बात है कि इसे सनलाइट कैसी पसंद है, तो इसे सात से आठ घंटे की प्रॉपर सनलाइट चाहिए होती है, तभी ये जो प्लांट है वो अच्छे से ग्रोथ करता है। तो अभी मेरा ये जो प्लांट है अभी सिक्स मंथ्स का ही है, इसलिए थोड़ा छोटा है और अभी फ्लावरिंग इसमें स्टार्ट हुई है। तो अब मैं इसकी ग्रोथ के लिए इसमें हर पंद्रह बीस दिन में ये फर्टिलाइज़र लिक्विड अभी देती रहूँगी और जब इसमें अच्छी फ्लावरिंग और चाहिएगी तब इसमें डीएपी ग्रैनुअल्स, थोड़ा ठंडा मौसम होगा तब डीएपी ग्रैनुअल्स भी डाल सकते हैं, छः से सात दाने डाल सकते हैं और इसमें बहुत अच्छी हैवी फ्लावरिंग होगी। और सीवीड एक्सट्रैक्ट अगर है आपके पास तो वो भी डाल सकते हैं। सीवीड एक्सट्रैक्ट भी इनके लिए बहुत अच्छा होता है अच्छी फ्लावरिंग के लिए। तो इसी से आप mini Chandni में बहुत अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। इसकी जो आप पत्तियां देख सकते हैं ये बहुत छोटी छोटी सी पत्तियां होती हैं। जो बड़े बड़े फूल वाला चांदनी का प्लांट आता है उसकी जो पत्तियां होती हैं थोड़ी इससे बड़ी होती हैं और फूल जो होते हैं वो भी बड़े होते हैं, बस यही से डिफरेंस है। और डबल पेटल में जो फूल होते हैं उनकी जो लेयर होती है वो डबल रहती है, बस यही सारा डिफरेंस है। बाकी आप इसे आराम से ग्रो कर सकते हैं, परमानेंट प्लांट है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा।